ध्यान से सुनो भाई लोग, ऐसी कहानी आपने कभी नहीं सुनी होगी। कछुए और खरगोश की कहानी तो आप लोगों ने बहुत सुनी है, लेकिन इस कहानी में थोड़ा ट्विस्ट है। एक बार की बात है, एक कछुआ और खरगोश ये सोच रहे थे कि उन दोनों में से कौन तेज दौड़ता है। उन दोनों ने सोची कि चलो race लगाते हैं।
इस चूतिया को तो मैं हरा ही दूंगा, इसने क्या race लगानी।
उन्होंने एक रास्ता पक्का किया और race लगानी शुरू कर दी। खरगोश तेज भागता ही गया और बहुत तेज भागा। उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा। फिर थोड़ी देर बाद जब उसने पीछे मुड़कर देखा तो कछुआ बहुत पीछे रह गया था।
ये चूतिया तो इतना पीछे रह गया, अभी से वहां जाके क्या करूंगा, चलो थोड़ा लोट मार लेता हूँ।
वो पेड़ के नीचे बैठ गया और उसे थोड़ी देर में ही नींद आ गई। सपनों में ना जाने क्या क्या देख रहा था।
प्यार के मैं लुट गया, मान के दिल का कहा, मैं कहीं का ना रहा, क्या कहूँ मैं दिलरुबा। बुरा ये जादू तेरी आंखों का, ये मेरा कातिल हो गया। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया।
कछुआ लगातार चलता रहा और उसने race खत्म कर दी।
कछुआ भैया जीत गए, कछुआ भैया हार गए, खरगोश भैया हार गए, खरगोश भैया।
खरगोश की आंख खुली तो उसे पता लगा कि वो हार गया है। So the moral of the story is slow and steady wins the race. ये तो हुआ कहानी का वो हिस्सा जो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं। अब चलते हैं कुछ ट्विस्ट की ओर। अब खरगोश को ये बात बुरी लग गई कि भाई मैं तो हार गया और सब लोग मुझ पे हंस रहे हैं। तो उसने सोचा,
क्यों ना मैं इस चूतिए को हरा दूं, इसकी क्या औकात है मुझसे जीत जाए, साला बड़ा खुश हो रहा है, अभी बताता हूँ जाके।
फिर वो कछुए के पास गया और उसके पास जाके बोला,
क्यों भाई एक race और करोगे? race करोगे? मैं कहा कर लेता है।
और race लगानी शुरू कर दी। इस बार खरगोश बिना रुके भागता गया और race जीत गया और कछुआ बहुत ज़्यादा पीछे रह गया।
खरगोश भैया जीत गए, खरगोश भैया जीत गए, खरगोश भैया जीत गए, खरगोश भैया।
The moral of the story, fast and consistent will always beat the slow and steady. It's good to be slow and steady, but it's better to be fast and reliable. पर कहानी अभी खत्म नहीं हुई है। अब कछुआ सोचता है,
ससुर का नाती हमारा चूतिया ही काट गया, अब तो हराना ही पड़ेगा जाके।
फिर वो खरगोश को चुनौती देने गया और उससे बोला कि इस बार
इस बार हम दूसरा रास्ता से जाना चाहते हैं, क्या तुम चलोगे? एक race और कर लो। हाँ चलेंगे, क्यों नहीं, तुम कौन सा हमें हरा ही लोगे भोसड़ी के।
और race लगानी शुरू कर दी। race शुरू हुई और खरगोश तेजी से भागता गया। तभी एक नदी आ गई। नदी को देखकर वह बहुत परेशान हो गया। उसने सोचा कि फिनिश लाइन तो नदी को पार करके ही आएगी, अब वो क्या करे। अब पीछे से कछुआ आ गया। कछुआ पानी में तैरने लगा। उसे लगा कि ये तो तैरकर पार कर लेगा, मेरा क्या होगा। कछुआ तैरकर लाइन पार कर गया और फिनिश लाइन के पार पहुंच गया। वो जीत गया। The moral of the story is, first identify your core competency and then change the playfield to suit your core competency. अब खरगोश और कछुआ दोनों दोस्त बन गए थे। अब उन्होंने एक साथ सोचा
कि क्यों ना हम एक और race मार लें।
ठीक है, मार लेते हैं।
पिछली race वैसे भी कुछ खास नहीं हुई थी।
हम्म, मुझे भी ऐसा ही लगता है।
पर इस बार एक टीम की तरह उन्होंने race शुरू की। इस बार खरगोश ने कछुए को पीठ पर बिठा लिया और नदी के किनारे तक पहुंच गए। किनारे पर पहुंचने के बाद कछुए ने खरगोश को अपनी पीठ पर बिठा लिया और नदी पार कर ली। जैसे ही वो किनारे पर पहुंचे, फिर से खरगोश ने कछुए को अपनी पीठ पर बिठाया और फिनिशिंग लाइन पार कर दी। दोनों एक साथ ही जीत गए।
वाह, दोनों जीत गए, वाह दोनों जीत गए, वाह दोनों जीत गए।
तो दोनों जीत गए, तो दोनों जीत गए, पप्पू जीत गए।
The moral of the story, it's good to be individually brilliant and to have a strong core competency. But unless you are able to work in a team and harness each other's core competencies, you will always perform below par because there will always be situations at which you will do poorly and someone else does well. Teamwork is mainly about situational leadership, letting the person with relevant core competency for a situation take leadership.
अगर पसंद आई हो तो भाई के चैनल को लाइक कर दो, सब्सक्राइब और कमेंट करो, तभी तो यार तुम्हारे भाई का चैनल चलेगा।
और भाई टुनटुना भी बजवा लियो।
हाँ, टुनटुना भी बचा देना।